नमस्कार, Reena's Food Corner में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में कोई रेसिपी लेकर नहीं आई हूँ। आज सोलिमो का 3-Door Foldable Wardrobe जिसमें 8 रैक है उसको असेंबल करेंगे। ये वार्डरोब बहुत ही हैंडी है। इस तरह का 8 रैक होता है। सबसे नीचे वाला से शुरू करते हैं तो इसमें 3 रैक होते हैं, उसके ऊपर 3 रैक होते हैं, बीच वाला में 2 रैक होता है, ऊपर में 2 हैंगर होता है। ये काफ़ी यूज़फुल प्रोडक्ट है। इसे अमेजन से ऑर्डर किया है। इसको जब हम खोलते हैं तो इसमें कुछ इस तरह के सामान होते हैं। इसमें 3 पैकेट में 4 तरह का कनेक्टर होता है। इस पार्ट नंबर ए में 20 पीस होते हैं, जो 3 वे कनेक्टर होता है। इस बी वाले पैकेट में 4 वे कनेक्टर होते हैं जिसमें 12 पीस होता है। और इस सी एंड डी वाले पैकेट में 4 पीस हैंगर के लिए होता है, मीन्स हैंगिंग रॉड के लिए होते हैं, और 4 पीस टी कनेक्टर होता है। वाइट वाला हैंगिंग रॉड है, ये 2 पीस का है, और 8 ट्यूब इसमें बड़े वाले हैं। सारे ट्यूब मेटल ट्यूब है। ये वाला ट्यूब 60 पीस है जो 2 पैकेट में है। इस कपड़े वाले बैग में 8 छोटे वाले फैब्रिक हैं, 3 में वेलक्रो लगा हुआ है, बाकी 5 में वेलक्रो नहीं है, और एक कवर है। इस कवर को बाद में इस्तेमाल करेंगे ढकने के लिए। अब सभी पैकेट को खोल लें और कनेक्टर को अलग-अलग बाउल में रख लें, जिससे आसानी हो जाएगा लगाने में। ये 3 साइड वाला कनेक्टर, ये 4 साइड वाला, ये हैंगिंग वाला, और उसी बाउल में टी कनेक्टर है। इस तरह से रॉड में हम लगाएंगे। इसके अंदर एक बुकलेट है जिसमें इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है कैसे इसको असेंबल करेंगे। इसमें 6 पेज है। जब हम सेकेंड पेज नंबर पर ध्यान से देखेंगे तो असेंबल करने में आसानी हो जाएगा। इस बुकलेट को संभाल के रखें। वेलक्रो वाला फैब्रिक नीचे रहेगा, मीन्स बॉटम में। दोनों साइड रॉड लगा लें, छोटे वाले, कुछ इस तरह से।
रॉड डालने के बाद जो साइड में पार्ट होगा उसमें थ्री वे कनेक्टर लगाएंगे, part number A. Extreme right और एक्सट्रीम लेफ्ट साइड में पार्ट नंबर ए कनेक्टर लगाएंगे जो थ्री वे कनेक्टर है, कुछ इस तरह से। थ्री वे कनेक्टर का मतलब होता है कि तीन रॉड इसमें लगा सकते हैं। इस कनेक्टर में जो थोड़ा सा बड़ा पार्ट है वो नीचे ज़मीन पर रहना चाहिए, स्टैंड का काम करेगा। उसी तरह से दूसरा रॉड दूसरे साइड में लगा ले। एक्सट्रीम लेफ्ट में थ्री वे कनेक्टर रहेगा और जो बीच वाला कनेक्टर है वो फोर वे कनेक्टर होगा जिसमें चार रॉड लगेंगे। इसमें देखिए, और इसमें थोड़ा सा जो बड़ा पार्ट होता है वो नीचे की ओर रहेगा। इस बात का ध्यान देंगे तो ईज़िली असेंबल किया जा सकता है। देखिए, एक फैब्रिक में लग गया है रॉड भी और कनेक्टर भी। अब दोनों साइड से रॉड लगा लेंगे कुछ इस तरह से। अब इसे पलट के दिखाती हूँ। देखिए, दो साइड ए कनेक्टर है, थ्री वे कनेक्टर, और दो साइड फोर वे कनेक्टर है। इसी प्रोसेस को फॉलो करते हुए दो और फैब्रिक लगा लें। अब तीनों फैब्रिक को एक साथ कनेक्ट कर लें, जिससे बॉटम लेयर बनके तैयार हो जाएगा। आपको दिखाने के लिए पहले मैंने रॉड डाला है, उसके बाद फैब्रिक डाला है। अब इसमें कनेक्टर लगा दें चार वे वाला। इस तरह से मैंने दो फैब्रिक लगा लिया है। अब तीसरा फैब्रिक लगा लेंगे, जिसे अपने राइट साइड में अब रखते हैं तो दो साइड में उसे एक कनेक्टर लगाना होता है। जब एक लेयर बन जाता है तो इजी हो जाता है सेकंड लेयर बनाना। उसी तरह से सेकंड लेयर भी बना लें और बॉटम के ऊपर सेकंड लेयर रख दें। इस तरह से मैंने रख दिया है। अब सेवेंथ और एट्थ रैक के लिए चारों साइड ए पार्ट लगाएं, it means three way connector लगाएं। सेवेंथ रैक को सेंटर में रखें सेकेंड लेयर के ऊपर। उसी तरह से एट्थ रैक को सेवेंथ रैक के ऊपर रखें। लेफ़्ट और राइट साइड में लंबे वाले रॉड लगा दें। अब इस चारों रॉड में टी कनेक्टर लगा दें, क्योंकि इसके ऊपर एक लंबा वाला रॉड और रखा जाएगा। दोनों रॉड को कनेक्ट कर दें पाइप लगा करके और इंश्योर कर लें कि कनेक्टर अच्छी तरह से पैक हुआ है कि नहीं। अब इसके ऊपर लंबे वाले रॉड लगा दें कुछ इस तरह से। उसी तरह से लेफ़्ट वाला भी लंबा वाला रॉड लगा दें।
देखिए ऐसे हैंगिंग रॉड में पार्ट सी का कनेक्टर लगाएँ और इसे ब्लैक वाले रॉड में लगा देंगे। इस हैंगिंग रॉड को टॉप मोस्ट रॉड लेफ़्ट और राइट साइड का है, उसमें लगा दें। ऐसे मैंने बना के रखा है।
इस तरह से ढांचा बनके तैयार हो गया है। पूरा दिखाने के लिए ऊपर से नीचे कैमरा को मूव किया गया है। I hope आपको समझ में आ रहा होगा। एक बार ये वीडियो देख करके आप लगाएँ तो असेंबल इजी हो जाता है।
अब इसके ऊपर कवर लगा देंगे। देखिए साइड वाला से करके दिखाती हूँ। साइड में भी पॉकेट है। इसके डोर को रोल करके वेलक्रो से लगाया जा सकता है। लाइट वेट वार्डरोब है। इसे मूव भी किया जा सकता है। हर एक रैक की कैपेसिटी 10 किलो वज़न सहने की है। मुझे ये वार्डरोब बहुत ही पसंद आया है। आपको ये वीडियो कैसा लगा? सोलिमो का 3-Door Foldable Wardrobe 8 रैक वाला आपको कैसा लगा? यदि वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें। क्या आपको पसंद आया? मैंने रेसिपी की जगह पे असेंबल किया है इस वार्डरोब को। तो आप कब ला रहे हैं ये वाला वार्डरोब? जब हम इसे खुद बनाते हैं 2 से 3 घंटा लग जाता है इसको असेंबल करने में। जब आप वीडियो देख करके इसे असेंबल करेंगे, हार्डली आपको आधे घंटे में असेंबल कर लेंगे। अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब न किया हो तो प्लीज़ कर लें और बेल आइकन दबाएं। तो मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट रेसिपी के साथ, जो काफ़ी इंटरेस्टिंग रेसिपी भी है। तब तक के लिए take care and thanks for watching.